जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, upkar Classes rbl में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हम लोगों ने अभी तक 16 सेट देख लिए हैं। जो भी साथी नहीं देखे हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। आज हम लोग देखेंगे सेट नंबर 17। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और आप लोग अपने लक्ष्य की ओर धीरे से बढ़ रहे होंगे। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे सेट नंबर 17, जिसमें से 50 क्वेश्चन होंगे, सभी प्रीवियस ईयर में आरपीएफ में आए हैं। तो आप यदि एनटीपीसी, आरपीएफ, एएलपी, टेक्नीशियन, railway का कोई भी एग्जाम देना चाहते हैं तो यह वीडियो सब आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगी। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो में अंतिम तक ज़रूर बने रहना, जिससे कि आप लोगों को अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग, देर ना करते हुए स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन दिया है, भारत किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना? यूएनओ का सदस्य भारत कब बना है? तो आप बताएंगे कब बना है, तो 1945 में बना था। कब बना था? तो बताएंगे 1945 में बना था ये। कब? 1945 में बना था। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल डैश की याद में बनवाया गया था। ताजमहल जो है किसकी याद में बनवाया गया? तो ताजमहल का निर्माण जो है मुगल बादशाह शाहजहां ने करवाया था। क्यों? अपनी पत्नी जो थी, उनकी पत्नी मुमताज महल की याद में करवाया था। किसकी याद में? मुमताज महल की, मुमताज महल जो थी उनकी याद में करवा दिया था। ठीक है। अच्छा, ये ताजमहल कहाँ पड़ता है? तो बताएंगे आगरा जो है, आगरा में पड़ता है। आगरा कहाँ? उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, तो आगरा उत्तर प्रदेश में ताजमहल है ये। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, तीसरा क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक ने कब परिचालन की शुरुआत शुरू किया? परिचालन कब शुरू किया? तो बताएंगे 1935 में। और राष्ट्रीयकरण की बात करें तो कब हो गया? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को राष्ट्रीयकरण किया गया। चौथा नंबर है, एम एफ हुसैन डैश के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं। तो हुसैन जो हैं किस क्षेत्र में? तो बताएंगे चित्रकला। किस क्षेत्र में? चित्रकला। दोस्तों, यदि क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलेगा और भी अच्छे से वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किस खेल में स्टिक की आवश्यकता नहीं होती है? स्टिक की आवश्यकता नहीं होती है तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ट्रैम्पोलाइन।
क्वेश्चन नंबर छः है, अधिकांश कोशिकाओं को विकसित विकास के लिए विभाजित किया जाता, कोशिकाओं के विभाजन की इस प्रक्रिया को डैश कहते हैं। तो विभाजन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सूत्री विभाजन। अगला क्वेश्चन दिया है, रामचरितमानस का लेखक कौन है? रामचरितमानस का लेखक कौन है? तो बताएंगे तुलसीदास। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं? बताएंगे संवेग कहते हैं। क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। अगला क्वेश्चन नौ नंबर है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक थी? तो किसमें थी? आप बताएंगे केरला में। ठीक है, सबसे अधिक कहाँ थी? केरला में। कितना था? 1000 पुरुषों पर। जनसंख्या की बात की जाए तो क्या हो जाएगा इसमें? केरला की सबसे अधिक है। अगला देखेंगे, और केरला में जनसंख्या जब पूछा जाए तो 1000 पुरुषों पर कितनी है? 1084 महिलाओं का लिंगानुपात। अगला देखेंगे आप लोग, 10 नंबर क्या कह रहा है? 10 नंबर है, चंडीगढ़ को किस कारण से केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है? चंडीगढ़ को तो बताएंगे किस कारण? राजनीतिक और प्रशासनिक महत्व, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला दिया है, निम्न में से न्यू न्यूक्लिक आन किसे कहा जाता है? न्यूक्लियान किसे कहा जाता है? निम्न में से न्यूक्लियान किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर क्या आएगा? 11 का हो जाएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। 12 नंबर दिया है, वियना शहर डैश नदी के किनारे स्थित है। तो वियना शहर जो है आपका किस नदी के, अभी सभी को मालूम होगा कि ये वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है और किस नदी के किनारे है? तो डेन्यूब नदी। वियना जो किस शहर की राजधानी है? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया की राजधानी, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया, ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी है तो डेन्यूब नदी के किनारे है। ठीक, अगला क्वेश्चन दिया है, किसी राज्य के पदासीन राज्यपाल की उसके कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो जाने पर उस राज्य में उसके पद के निर्वहन के लिए किसे नियुक्त किया जाता है? तो किसे नियुक्त किया जाता है? 13 का बताएंगे किसे? संबंधित राज्यों के उच्च न्यायाधि न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश।
चौदह नंबर दिया है, भारतीय अर्थव्यवस्था के सांख्यिकी विवरणिका विवरणिका कौन सा संगठन प्रकाशित करता है? तो चौदह नंबर का हो जाएगा आंसर भारतीय रिजर्व बैंक। अगला दिया है पंद्रह नंबर, एकल आवृत्ति की ध्वनि डैश कहलाती है। एकल वृत्ति की ध्वनि क्या कहलाती है? सुर। अगला क्वेश्चन देखेंगे सोलह नंबर। सोलह नंबर है, जैविक रूप से अपघटित नहीं होने वाला पदार्थ निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा है आप बताएंगे टिन। सत्रह नंबर दिया है, निम्न में से कौन सा देश एशियाई खेलों का हिस्सा नहीं है? एशियाई खेलों का हिस्सा नहीं है तो बताएंगे मिस्र। कौन सा नहीं है? मिस्र नहीं है। अगला क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर। अट्ठारह में देखेंगे, एक विषम मिश्रण जिसमें विलेय के कण विघटित नहीं होते हैं, संपूर्ण माध्यम में निलंबित रहते हैं, उन्हें डैश कहा जाता है। क्या कहते हैं? तो बताएंगे निलंबन कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? निलंबन। अगला क्वेश्चन दिया है, पुरुष और स्त्री शरीर के मेल से शरीर के मेल से बना भगवान शिव का रूप कहलाता है। क्या कहलाता है? तो बताएंगे अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर। अगला है, जम्मू एवं कश्मीर का सर्वा संविधान डैश से लागू हुआ। जम्मू एवं कश्मीर का संविधान डैश से लागू हुआ। कब लागू हुआ? तो बताएंगे ये जो लागू हुआ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन। ठीक है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को लागू हुआ था। और अपनाया जाने की बात की जाए तो सत्रह नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अपनाया गया था। अगला देखेंगे, दिल्ली से संबंधित विशेष प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के तहत दिए गए हैं? तो किसके तहत दिए गए हैं? तो बताएंगे इक्कीस का हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ उनतालीस। बाईस नंबर दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी कुश्ती से संबंधित है? कुश्ती से संबंधित है तो सभी को मालूम है विनेश फोगाट कुश्ती से हैं। अगला क्वेश्चन है आपका तेईस नंबर। तेईस नंबर कह रहा है उन्नीस सौ अड़सठ में कृषि में हरित क्रांति की प्रभावी प्रगति को आधिकारिक रूप से दर्ज करने करने पहली फसल निम्न में से कौन है? तो पहली फसल कौन है? बताएंगे गेहूं। कौन है? गेहूं।
अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? तो आप बताएंगे केरल उच्च न्यायालय। पैंतीस नंबर है, माउंट एवरेस्ट स्थित है। तो माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है आपका माउंट एवरेस्ट? बताएंगे माउंट एवरेस्ट जो है वृहद हिमालय क्षेत्र में है। ये वृहद हिमालय क्षेत्र जिसे ग्रेट हिमालय या हिमाद्रि हिमालय पर्वतमाला की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। अगला देखेंगे छब्बीस नंबर, वित्तीय घाटा का अर्थ क्या है? वित्तीय घाटा का अर्थ उपरोक्त सभी है इसमें, ठीक है, वित्तीय घाटा का अर्थ उपरोक्त सभी है। अगला क्वेश्चन दिया है, संगम साहित्य का निम्न में से कौन सा ग्रंथ व्याकरण और काव्य शास्त्र से संबंधित है? तो सत्ताईस का हो जाएगा आपका सी ऑप्शन। अगला देखेंगे अट्ठाईस नंबर, निम्नलिखित में से किस राज्य में मरुस्थली मरुस्थलीय मिट्टी पाई जाती है? मरुस्थलीय मिट्टी पाई जाती है। तो अट्ठाईस का आपका आंसर हो जाएगा राजस्थान। क्या हो जाएगा? राजस्थान। उनतीस नंबर देखेंगे, पट्टचित्र निम्नलिखित में से किस राज्य की पारंपरिक चित्रकला है? किस राज्य की पारंपरिक है चित्रकला? तो ये आपकी ओडिशा। कहाँ की है? ओडिशा की है। अगला देखेंगे तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक शिल्प पाठ धन विज्ञान से संबंधित है? तो आप बताएंगे शिल्प शास्त्र। क्या हो जाएगा? शिल्प शास्त्र। अगला क्वेश्चन दिया है इकतीस नंबर, उनचास अक्षांश उत्तर डैश के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। तो इकतीस का हो जाएगा, इकतीस नंबर का दिया है संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा। संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा। अगला देखेंगे बत्तीस नंबर, अपलेशियन पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? अपलेशियन तो किस महाद्वीप में स्थित है? तो आप बताएंगे बत्तीस का हो जाएगा एशिया। एशिया। तैंतीस नंबर है, सूर्य के प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो यहाँ बताएंगे कितना समय लगता है, आठ मिनट बीस सेकंड। अगला क्वेश्चन है, राज्य विश्वविद्यालयों का कुलपति कौन होता है? राज्य विश्वविद्यालयों का कुलपति राज्य के राज्यपाल होते हैं। कौन होता है? राज्य के राज्यपाल होते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है पैंतीस नंबर, गोदावरी नदी की सहायक नदी निम्न में से कौन सी है? गोदावरी की सहायक तो आप बताएंगे सबरी। कौन सी है? शबरी।
अगला है छत्तीस नंबर, पहली जैन परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? पहली जैन परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये की गई थी पाटलिपुत्र। कहाँ की गई थी? पाटलिपुत्र। अगला क्वेश्चन है आपका सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर कह रहा है अंकोर वाट मंदिर कहाँ स्थित है? अंकोर अंकोर वाट मंदिर जो है आपका कंबोडिया में है। कहाँ है? कंबोडिया। अड़तीस नंबर है, खेल को खेल की भावना से खेलें, निम्न में से डैश का आदर्श वाक्य है। खेल को खेल की भावना से खेलें, निम्न में से किसका आदर्श वाक्य है? तो बताएंगे ये है प्रथम एशियाई गेम्स का, प्रथम एशियाई गेम्स। अगला क्वेश्चन दिया है, लौह अयस्क की आपूर्ति मुख्य रूप से डल्ली राजहरा की खानों से किस कारखाने को जाती है? तो उनतालीस नंबर का आंसर क्या हो जाएगा देखेंगे, तो उनतालीस का आंसर दोस्तों हो जाएगा भिलाई इस्पात कारखाना। क्या हो जाएगा? भिलाई इस्पात कारखाना। अगला देखेंगे चालीस नंबर, टेबल टेनिस में प्रयुक्त उपकरण पैडल दर्शाता है। पैडल जो है दर्शाता है, क्या दर्शाता है? तो आप बताएंगे बैट को दर्शाता है। किसको? बैट। इकतालीस नंबर दिया है, मनुष्य के युग्मक में मौजूद गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? गुणसूत्रों की संख्या जो होती है एक जोड़ी होती है। कितने? एक जोड़ी होती है। तो बताएंगे एक जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, लेकिन ऑप्शन जो दिए हैं एक जोड़ी। फिलहाल जो गुणसूत्र होते हैं देखा होगा एग्जाम में ए ऑप्शन माना गया है इसमें, फिलहाल इसमें तेईस गुणसूत्र होते हैं, तेईस जोड़ी, ठीक है। कितने होते हैं? छियालीस गुणसूत्र होते हैं, और जोड़ी में पूछे तो तेईस जोड़ी होते हैं, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? तेईस जोड़ी, ठीक है, तेईस जोड़ी। अगला क्वेश्चन है, आपूर्ति के नियम के अनुसार जब उत्पाद का मूल्य घटता है तो आपूर्ति की मात्रा डैश डैश। तो आंसर बयालीस का क्या हो जाएगा? घटेगी। आपूर्ति की मात्रा क्या हो जाएगी? घटेगी। अगला क्वेश्चन दिया है, मनुष्य में सामान्य श्वसन की प्रबलता कितनी होती है? सामान्य श्वसन की तो बताएंगे कितनी होती है? दस डेसिबल। चवालीस नंबर है, दक्षिण एशियाई खेल संघ द्वारा ढाका बांग्लादेश में डैश डैश में संपन्न हुए खेलों में कबड्डी को शामिल किया गया। तो कबड्डी को कब शामिल किया गया? बताएंगे उन्नीस सौ चौरासी। अगला क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन सा अरब सागर के किनारे स्थित नहीं है?
अरब सागर के किनारे स्थित नहीं है आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित क्षेत्रों में प्रशासन को विशेष जिम्मेदारी किसके पास है? विशेष जिम्मेदारी किसके पास है? बताएंगे राज्यपाल। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली विधानसभा को किस क्षेत्र में कानून बनाने का अधिकार है? किस क्षेत्र में कानून बनाने का अधिकार है? तो बताएंगे सैंतालीस का हो जाएगा स्वास्थ्य। अड़तालीस नंबर है, अड़तालीस नंबर कह रहा बैक्टीरिया द्वारा होने वाला रोग निम्नलिखित में से कौन सा है? बैक्टीरिया द्वारा, तो बैक्टीरिया द्वारा होने वाला कौन सा है? टाइफाइड। क्या हो जाएगा? टाइफाइड। अगला क्वेश्चन दिया है उनचास नंबर, उनचास नंबर कह रहा है भारत और जम्मू कश्मीर राज्य के बीच परिग्रहण समझौते पर डैश में हस्ताक्षर किए गए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? उनचास नंबर का छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस। अगला है लास्ट क्वेश्चन, मुगलों, मुगलों के विरुद्ध हल्दी घाटी का युद्ध किसने लड़ा? तो दोस्तों किसने लड़ा था? अब इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं क्या होगा। तो दोस्तों ये रहे आपके पचास क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है, अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो दोस्तों अंतिम तक वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।